आस खड़ दुख पुंजन सार, सार रतात सुनाव मूरी, बार बार दिन महुत्र भुतर सुमु कुर सुहारी, बर नौ रग बर बिमल जस, जो दायक फल चार, बुत्ती हीन तनु जान के, सुमिरो पवन कुमार बलबुती विद्याते हूं महीं, हरं कलेश भिकार, जै हनुमान ग्यान गुन सागर, जै कपी सति हूं लोक उजागर, राम दूत तुरित बलधामा, अंजन पुत्र पवन सुतनामा, महाबीर बिक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी अंचन वरं विदाध सुदेशा, महामान पुन्या लख़न सुतने, अंजन पुत्र पवन दायादे, आंदे में जञने मूसादे, संकर सुवन के सरिमंदन, ते प्रताप महाचग वंदन, विद्यावान गुनियत चातुर, राम आज करिवे को आतुर, प्रभुचरित्र सुनवे को रसिया, राम रूप धरिसिया दिखावा, विकट रूप धरिलंक जरावा, भीम रूप धरियसुर सहारे, राम चंद्र के काज सवारे, लाए सजीवन लखन जिराए, श्री रगुवीर हर शिवर लाए, रगुपति किंद्र बहुत बराए, राम चंद्र के काज सवारे, तुम्हे रोजस गावे, अस कही श्री पति कंठ लगावे, सनकादिक ब्रम्हा दिम नीसा, नारद सारद सहित हीसा, यमकवेर दिगपाल जहां थे, कभी को विद कही सके कहां थे, तुम्हे उपकार सुग्रे वज किन्हा, राम लिजार आज पजदीन्हा, तुम्हरो माँचे भी शनवाना, लंके श्रवै सब जग जाना, जुग सहस्र जोग जन करावे, यूताई मदुल पलचावे, प्रव दिद्री का, मिरी उत्मारी जग दिलादी जय आज नारद दुर्गम का दिजद के जदे, सुगम अने द्रहत मरे, राम दुवारे तुम रखवारे भोतन आज्याविन पैसारे सब सुख गए तुमारी सरना उमल अच्छक काभू को डरना आखन तेर समारो आखे तीनों लोग रहा कखे ताशे भूत पिशाच निकत नहीं आवे मावीर जब नाम सुनावे तुमारी सब पीरा जपत निरंतर हनुमत जीरा संकत से हनुमान चुडावे मन करम बचन ज्यान जो लावे सब पर रामत पस्वी राजा इनके काज सकन तुम साजा और मन नूरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारो जुग पर ताप तुमारा ए पर सिद्ध जगत रुजिरारा साजु शुट के उमर खवारे असुर निकंदन राम जुवारे अश्ट सिद्ध नव निदि के लाता असवर दीन राम की माता राम रसायन तुम्हरे पासा सदार और अगुपत के रासा तुम्हरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे अंत काल रगवर पुर जाई जाहां जनम हरी भक्त काहाई और देवता चित्तन धरई हनुमत से सर्व सुक करई संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुनिरे अनुमत वलवीरा जै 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 हनुमान गुसाई क्रिपा करो गुरु देव किनाई जो सतवार पाठ कर कोई छुटे बन की महा सुक होई जो यह पड़े हनुमान चालिसा खोय सिद्धिसा की गौरी सा तुलसी दास सदा है तेरा की देना तर है महरे रा पवन संकत हरन मंगल मुरति रूप राम लखन सीता सैतर देवसु शुर्भु सियावर राम चंदर की रगुर राम चंदर की पवन सुतहन मान ची जै उमापति महा देव की बोलो भाई सब संतन की जै अगरवाल स्री सुरेंदर कुमार जै प्रानवाव। प्राथामाव बरति रे चरानवा। प्रानवाव। प्राथामाव बरति रे चरानवाव। प्राथामाव। प्रान्मारत्वारत्वार्त्वार्साथ जासु नेम ब्रत जाइन बर नाइ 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 जाण चरन पनकर जे मन जासु राम चरन पंकर जिन मर्म ज्यास्व। राम चरन पंकर जिन मर्म ज्यास्व। राम चरन पंकर जिन मर्म ज्यास्व। राम ज्यास्व। रुबुधाम धूप। राम चरन पंकर जिन मर्म ज्यास्व। राम चरन पंकर जिन मर्म ज्यास्व। राम ज्यास्व। प्राना उप्राध्राम अबरते पेच्छरा जासुने मन ब्रत्राइब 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 ताके जुगपद कमल मनावं सिता के चरण कमल है फिर भगवान राम के चरणों को भी कमल कहते है पुनि मन बचन करम रघुनायक चरण कमल बंदव सबलायक फिर लक्ष्वन जी की बंदना करते हैं कहते हैं बंदव लच्छि मन पद जल जाता कमल शत्रुगन जी की बंदना करते हैं तो कहते हैं रिपु सूदन पद कमल नमामी प्रत्यक के चरण गोश्वामी जी को कमल दिखाए दिये बंदव गुरुपद पदुम परागा बंदव गुरुपद कंज लेकिन भरत के वंदन आई तो कमल शब्द नहीं जोड़ा प्रणव प्रथम भरत के चरण केवल चरण चरण कमल नहीं हर जगह कमल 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 श्री भरत जी के चरण को कमल नहीं कहा क्यों गुस्वामी जी मानते हैं कि भरत के चरण को भी मैं कमल कहूं तो सिताराम के चरण भी कमल और भरत के चरण भी कमल तो ठीक नहीं कोगा क्योंकि भरत तो भ मर है भ मरा है और भ मरे को कोई कमल बना दे तो ज्यान में तो ठीक है ज्यान मारक में तो ठीक है कि वह है वैसे हम है अहम ब्रमाशमे तत्व मसी श्वेद केतू आधी आधी लेकिन भक्ति में तो कवल और भवरे का सुमधूर दवैत होता है जिसको गोश्वामी जी वेद भक्ति कहते है हमारे शास्त्रों की एक मरियादा है गुरु शिष में आप कितने भी वेदानती हों कितने भी अदवैत के सिद्धानत को आपने आत्मसाद किया हो तो भी अपने गुरु के साथ शिष कभी अदवैत नहीं हो सकता वहाँ दवैत आवश्चक है इनियम है कि अब पति पत्नी में आदमी कितना भी वधानती हो जाहें लेकिन पती पत्नी में भी एक मर्यादा और सेवाक्षेत्र में दवाइट अवस्खक है एवश्यक्त सब ब्रह्म हम आया डूभी ब्रह्म मैं भी ब्रह्मा लुद्यक्त और लेजो़ कोई रोटी नहीं पकाएगी, कोई कुछ नहीं करेगा यह आवश्यक है अब कहीं लोगों को बहुत ग्यान हो जाता है इतनी यह भाई कह रहे थे कि बाई सम पहले पूजा पाट करते थे लेकिन अब हूं नहीं करते क्यों, क्या हुआ पहले बहुत करते थे गंटों तक पूजा पाट करते, अब नहीं करते क्यों, अब ज्यान हो गया दन्य है तेरी जाहिरात को दन्य है तेरे साहस को अब ज्यान हो गया मैं भी ब्रह्म मुर्ती भी ब्रह्म, फूल भी ब्रह्म अब ब्रह्म के उपर ब्रह्म को क्यों चड़ाओं चंदन भी ब्रह्म, पानी भी ब्रह्म, अक्षत भी ब्रह्म, धूप भी ब्रह्म, निराजन भी ब्रह्म, तो ब्रह्म पर ब्रह्म को चड़ाने की क्या जरूरत, फूल भी ब्रह्म है, अब अद्वाइत और वेदांत के विचार में तो बड़ी अच्छी ब व्यहवार में ये चरितार्थ होता है अब किसी को भोजन की थाली परोसो रोटी दो सबजी दो और वो कहें मैं भी ब्रह्म परोसने वाला भी ब्रह्म थाली भी ब्रह्म कटोरा भी ब्रह्म रोटी भी ब्रह्म और ब्रह्म के उपर जुए बिरम को रोती डालने की क्या जूरो तो भूखे मरेंगे तो क्या होगा अराम्चृत्मानस के सिद्धान्थ सिद्धान्थ कहना भी मुझे ठीक नहीं लग रहा है सारवभोम सुक्त्र सिद्धान्थ तो किसी न किसी मान्यता में आबद्ध होता उसको भी मेरी चेश्टा है कि हम उडावन भर के न देखें जहां रह रहे हैं उस धरापर उसका नुभव करें यापक है अद्वैत है तो है ऐसा बें लेकिन यहां रहते हैं तो थोड़ा विवेक से सब करना पड़ेगा तो भरत जी के चरण यदि कमल हो जाएं और प्रभू के चरण भी कमल है तो भरत का जो भवर पना है उनका मन जो भवर है उसका क्या होगा इसलिए राम चरन पंकज मन जासू लुबुद मधुब इव तजाइन पासू ऐसे भरत जी के चरणों की वंदना को स्वामी जी ने प्रथम की प्रेम मुर्ती भरत राम चरितमानस में निराक हमने जो राम जनम मनाया तो एक निराकार ब्रह्म साकार हुआ व्यापक व्यक्ति हुआ सबका बाप किसी का बेटा हुआ निजतंत्र थोड़ा आंगन में सिमीत हो गया द्रवव सो दसरत अजीर विहारी लेकिन राम कथा में आपका ध्यान जाए इसलिए कह रहा हूँ कि राम कथा में फिर राम के ही दो अवतार हुए ब्रम का उतार तो राम है लेकिन फिर राम के दो अवतार रामायन में हुए एक तो मैं आपको कह चुका राम प्रेम मुर्ति तनु आही निराकार ब्रम का साकार रूप राम लेकिन राम जो ब्रम है उसका फिर एक आवतार होआ भरत के रूप में प्रेमावतार प्रेम के रूप में और दूसरा राम का उतार हुआ पादू का कहरूप में पादू का सिता राम जी का एक ही कल्प की कथा में एक ही लिला में लीला मध्य में एक दूसरा उतार हुआ इबात रामायन से निकलती है जब चित्रकूट की सभा में कोई निर्णई नहीं आ रहा था और आखीर में निर्णई हुआ तो भगवान ने एकदम पादू का भरत को दे दी बरत जी ने ऐसा का ताकि मुझे कुछ अवलंब चाहिए मुझे कोई आधार चाहिए ताकि मैं मुझे थोड़ा ठीक रहे तो भगवान ने आधार में तो भगवान कुछ भी दे सकते थे को वलकल बस्तर दे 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 महबूब की हर चीज महबूब होती है कुछ भी दे देते एक अपने निशंग से तीर निकाल कर दे देते किले कुछ भी दे दे चलता अपने हाथ से कुछ फूल लेकर दे दे बात खतम हो जाते लेकिन भगवान ने तुलसी यहां शब्द प्रयोक करते प्रभू करी कृपा प्रभू ने कृपा की और पावरी दिन ही पादुका दी और यह समवाद वैसे जिस तरह में कहने जा रहा हूँ वो सब तो रामायन में नहीं लिखा है वो तो दो लाइन के बीच में होता न अब भगवान को भरत जी ने पूछा कि आपने बड़ी कृपा की कि मुझे पादुका आपने दे इससे तो बड़ी कृपा क्या हो सकती है लेकिन एक बात पूछू आपको कि आपने पादुका क्यूं दी कुछ भी दे सकते थे और मेरे लिए आपकी कोई भी चीज आपके समान हो सकती थे अगर वो लुप से देखे तो खाक भी अक्सीर होती है कुछ भी छूल है बात बन जाती तब बगवान ने कहा कि तुमें ये लग रहा है ना कि मैं बन रहूं और तुम अकेला आयुद्या में कैसे रहेगा इसलिए मेरे यानि सिताराम में जो हूँ उनका ये अवतार है पा पादुका लेकर तो नहीं आये थे तो बड़ी चर्चा है ना रामायन में पादुका लाये नहीं थे कहीं लोगों को बहुत चिंता है रामायन में कुछ प्रसंग पर कहीं लोग दूबले हो गए है चिंता करते करते पादुका कहां से आई कई-कई मां की तो आज्या थी न चलब पयादे बिनु पदत्राना ऐसा है तो पादुका कहां से आई अब वो ब्रह्म है सर्वशक्तिवान परमात्मा है संकल्प से सुरुष्टी उत्पन होती है तो उसी समय प्रभु ने संकल्प किया होगा और पादुका हो गई होगा तो तो सभी बातें खत्म हो गई हो कोई चर्चा को आउकाश नहीं रहा लेकिन कोई इस तरह न माने तो पिर क्या तो कई महात्मा उसे में ने सुना था कि वही बरत जी राम जी को कई कई ने तापस वेश कहा कि तापस वेश में उदासीन बनकर आप जाओ तो तापस वेश में तो बलकल बस्तर होते हैं ये सब उसमें तो पादुका भी आती है तो भगवान राम ने साथ में ली थी लेकिन पहनी नहीं भगवान को पता था कि भरत आएगा मुझे देनी पड़ेगी इसलिए साथ में रखी होगी और आज वो दी इसलिए आपको दूबले होने की जरूरत नहीं है वो दे दी तो ये भी प्रश्णों होता है कि रखी कहां कोई धिला जोला तो हाथ में था नहीं तारा माथा उपर रखी थी और एक तरक ऐसा भी आता है कि जब भरजी पूरे यद्या को लेकर गए और वहां एक निर्णई हुआ था कि बन में ही राम को राज दे दे तो राज्यक राज्या भिशेक की सभी सामगरी जो चाहिए वो सब लेकर गए और ये बहुत बड़ी अच्छी व्यवस्ता थी देश में कि किसी राज्या का राज्या भिशेक होता था ना तब राज्या भिशेक के समय उसको पादू का माला आए कुछ ऐसे वस्तर भी राज्या भिशेक के समय दिये जाते इसके पीछे संकेत था कि कुछ साल तक तु राज कर लेकिन चौथा पन आ जाए तो यही पादू का पहन कर तु वान प्रस्थी हो जाना यह पहले से ही कहा जाता तो भरज्जी साथ में ले आये होंगे अब राम जी का तो राज्जा विशेक नहीं हुआ राम तो बन में जाएंगे तो फिर पादू का जो भरज्जी ले आये थे उस अब रखा होगा सामानवार भगवान ने उसी पादू का ले ली होगी पहन ली होगी दिख्षित कर दी होगी और प्रभु करी ग्रपा पावरी दी ने दे दे एक संत तो कहते हैं कि भगवान केवट की नवका में बैठकर गंगा पार किया न उसके बाद ये जो नवका वाली लकड़ी थी ने उन्यमी से एक टुकड़ा निकाल कर दो पादू काहें बनाई गई थे और भगवान को भेजी गई थी एक ऐसा भी अविप्राई संत लोग कहते हैं लेकिन मेरी समझ में प्रभू का अवतार हुआ है पादू का के रूप में तो भगवान ने कहा भरत में इसलिए पादू का देता हूँ कि ये मैं और सीता ही है पादू का दो हैं सीता राम है ये पादू का अखिर में भरत को ये अन्वह भी हुआ है पादू का के पंक्तियों में भरत मुदित अवलंबलहेते गो स्वामी जी महसुस करा देते तो जब भगवान ने कहा कि मैं कृपा करके आपको तुम्हें पादू का देता हूँ क्योंकि वो मैं और सीता हूँ तो ताकि तुम्हें ये नग हो कि मेरे राम जान की बन में गए हैं पादू का के रूप में मैं तेरे साथ ही हूँ ये मैं ही हूँ तो भरत जी ने बड़ा सुन्दर स्नेह वाश भाव वाश प्रश्ण पूछा कि ये पादू का आप ही हैं कोई फर्क नहीं बोले कुछ फर्क नहीं तो ऐसा करो ना पादू का को बन में बेज दोरा बवन में चले आईए ये तो कोई फर्क ही नहीं है तो पिता की बात रह जाएगी मुझे भी कितना ओह हो जाएगा और कितना सब ठीक हो जाएगा और क्या जवाब दिया है मेरे ठाकूर ने सुनिए गासाभ ये है राम चरितमानस भरत मेरी भी यही इच्छा थी कि पादू का यदि मैं हूँ मैं यदि पादू का है पादू का मैं हूँ और पादू का मैं हूँ मैं पादू का हूँ का निर्वान श्टक्यम चर्चा कर सदा में समत्वम समह सर्वेश भूतेशु इस शास्त्र भचन है सम सम जदपी सम कुष्वामिजी नहिरागन रोशु गहिन पाप पुन्य गुन दोशु सम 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 जीवन में कभी भी सम आये ना तब समझना व्याहवार में भी तम समझना कि इतनी क्षण हमारे जीवन में सम नहीं ब्रह्मा आया है इस संगीतकार गाते गाते बजाते बजाते सम पर जाता है तब ब्रमा आता है बाकी के समय में राग होता है विराग होता है द्वेश होता है अरे बहुत कुछ होता है अभी भी एक बड़ी तकरार ना हो गई फिर माफी मांग ली गई अरे अच्छा हो गा यह एक खत्म हो गय दो दिगज संगीत कारोंके भीच में मंच पर जुटकर हो की, अथी बात नहीं, सम, अब गाने वाले, बजाने वाले, सम पराना होता है, बड़ा प्यारा है, सम, अब बोले गाये ना तो अरो औरो सहब होता है, उन्चाय में बोले छला नीचे हो जाई हो, लेकिन सम को पकड़े रखना पड़ता है सम पकड़े में आया तो कोई सम गया तो विशम और जहां जहां विशम ता आई वहां फिर खबर नहीं किया क्या सुरुष्टी निर्बान होती सम बुद्ध सम है महवीर सम है सब सम जिसस के दौनों हाथ समान अंतर पर खिले ठोके गए यह एक किसे में खिले ठोकने वालों को संबम का अगनान नहीं था उनको क्या ग्यान यह तो अस्तित्वन निर्णाई करवाया होगा और अब जो वो जो क्रिस्पाइड किया जो बिलकुल बीच वाला जो है वो तो बीच में है बिलकुल मध्य में और सम अंतर पर दोनों छोड़ है और जब हाथ में खिले ठोके तब सम अंतर पर थे गीता का, अर्जुन का, रत, कृष्णा कौरव और पांड़ों की सेना के बिलकुल समान अंतर पर रखते है एक फुट भी पांड़ों की तरफ नहीं और एक फुट इधर नहीं जदपी सम वेपार में, व्यहवार में, परिवार में जब सम आये ना, तब राजी होना एक्षन आये तो भी राजी होना कि मुझे में ब्रह्मा है सम ब्रह्मा है विशम संसार है सम ब्रह्मा तक्रार करते करते भी सम बुद्धी आ जाए मुझे आद किसी ने कल पूछा था कि बापू तक्रार होती है जरा बताओने तक्रार के बिने रह नहीं सकते लेकिन कोई ऐसा समय बता दो कि इतने समय तक्रार न करे पाँच समय तक्रार न करे यह तुमारे पंच यगन हो जाएगी कृपिया करबद में विनिवेदन करना चाहूँगा हो सके तो पाँच समय तो यह पाँच समय की नमाज है दिला क्या दिला दिला वर सुत्र बना यह क्या हैं गुने ब année 211 भड़ अलब हां यहां सा सुत्रह सुष्ट्र फूट रहा है उमारे था खबर बीचों कैं वाँमाइ नि कीछा है मारा वाटना सुष्टे निकुले है डिल प्राजिसु सिंग्म चैंट जिल पीर अबार दिल रुबा घर ससना और यहां सब्सक्राइब, ड़्जा नहां। रेकर लिए रच Memphis 2 कोईभ भुम्को जाने? सबस्या भुम्मा कि लिएपली, शर्ख करेंग Strategic dfif क्यों ख необходимо हमें लनी आजैने, मत्यार को हम रिए him और आपने कीकि अ 항상 जा झाल ऑजैये Hersa गो الرצם जन्यवाद शोविद भाइ, जन्यवाद शोविद भाइ, जन्यवाद कोई लेने देने की तो बात नहीं है। यह धर्म वानिज्ज्यम तो नहीं है। आपके जीवन में ही बात खरकर के युवान भाए, जन्यवाद को तो खरकरween। बात यदी दिल तक पहुंचे, तो सोचना। जल्दी भी मत करना पांच समय तक्रार करनी ही नहीं पांच समय का मतलब मैं छूट नहीं देता हूँ कि फिर करते रहूँ ऐसा मतलब गलत न करे लेकिन कम से कम जिसमें विवेक है सत्संग से उनको तो पांच समय तक्रार करनी ही नहीं चाहिए एक सुबह में कभी तकरार मुद करते हैं कुछ भी हो जाए दुनिया जल जाए जल जाए सुबह में बतकर लखनव का नवाब अपनी वो छड़ी लेकर मौर्निंग वॉक करने निकला है एक तो लखनव वो नवाबी ठाट वो उनकी जो एक नवाबी सब अदाएं होती है इतने में एक नौकर आया और कहा कि आपका मकान जल रहा है आई सही मुष्कुरा था हो जा रहा है बाद चड़ी वो ही मुझडी नवाबी वो नवाबी ठाट थोड़ा मुष्कुरा है मुख में पान आहा थे नो हमकर नहीं तो लाकली पड़ी जाए पान आहा थे सुना थे चड़ी मार बदू ध्यान राख भूपने नवड़ी काले कोई प्रस्ट न करे के यहाथ से आम हमकरियो तो चड़ी गिर गई हो जितना में बचू इतना तो बचने की चेष्टा में रहता हूं नोकर ने कहा कि अपने सुना की नहीं मेरी बात फिर भी अनसुने वो ही मुस्कुरा है एक युवान ने आज मुझे लिखा है कि बापु में कथा से तीन ही बात सिखा हूं क्या आप इस से राजी हैं इंग्लिश में लिखा है यानि लिपी अंग्रेजी हैं लेकिन मैं समझ पाऊं इसलिए हिंदी में लिखा है एक तो मैं प्रेम सिखा हूं बापु कि बाप जहां तक संभव होगा मैं सबसे प्रेम करूँ दूसरी बात जम तक मैं जाकता रहूँगा सब को मिलता रहूँगा इस सब के साथ समाइल करूँगा मुष्कुराँ और तिसरी बात लिखी मुझसे जितना होगा मैं स्थ पर करूना करूँगा सद्गुरू की करूना पाकर यह अची बात यह तो कथा सफल हो गई बैज और करना भी क्या है बात खतल हो गई इससे क्या करना ज्यादा हो गई बात सबसे प्रेम करना सबसे मुस्कुराते रहना और सब पर करुणा करते रहना इससे बड़ी कौन उपलबती है यह बड़ा अच्छा निरणे तो वो मुस्कुराता हुआ है इसे अपने डंग से वो नोकर पूछता है कि आप एक दो कमरे तो जल गए है उसने कहा कि अब इतनी दूर आ चुका हूँ कि पहुंचूंगा तब तक तो पूरा जल जाएगा एक मकान जल जाए इनमे जिन्दगी भर की चाल थोड़ी बदली जाती है यह तो मेरे जिन्दगी भर की चाल है जनक तरहता यूग में ही पैदा नहीं होते है जनक तो कभी कभी हर यूग में पैदा हो जाते है और जनक को कोई कौम और धर्म का बेद नहीं होता वो तो एक सम के रुप में प्रगट होगा है यह सम कुछ भी हो बहुत कठी नहीं हमारा सम कैसा है कि एक विक्ती नहीं अगर कहा कि आपके मकान का सौदा हो गया खुश हो गया बात कर दो और फिर मकान जला और खुश हुआ कि अपके सौदा हो गया अपना कान जल रहा है इतने बेटे ना आकर का कि सौदा विफल हुआ फिर सीर पिटने लगा हमारा सम लड़ खड़ा जाता है तो पांच नमाज करना सुबख सुबख में कभी तकरार हो यह मेरी बात आद को सारव बहुंग लगे कैसे भी सुबख में तकराहट टाल रहा है हो जाए तो भी मुस्कुरा करके चाय बना करके सुबख में तकराहट बना करके सुबख बहुत बड़ा प्यारा समय है संध्या और सुबख उशा और संध्या मिलन की बेला है क्योंकि उशा में आसमा और वो अभी सुरज निकला नहीं है हमारे रामायन में बहुत सुंदर एक सब्द चित्र बड़ा नाजूक सब्द चित्र है उदित उदाइगिर मंच पर रगुवर बाल पतंग विकसे संत सरोज सब आरशे लोचन भ्रेंग भगवान राम धनुष कोई नहीं तोड़ पाया फिर भी उठे ही ना उठे ही ना बैटे रहे बाई सब देखते रहे इतना हल्ला हो गया लक्ष्वन जी बीच में इतना बोल गए इतना बोल गए कि सकोप में पुरे लाल हो गए करोध में फिर भगवान को कहा कि महाराज में इतना बोल रहा हूं जनक जी अपमान कर रहे हैं ये सब इतना हो गया फिर भी आप चुप शान्त बैटे अब तो उठो हम सुर्य वंशी हैं तो भगवाल ने कहा कि सुर्य वंशी होने के कारण सुर्य को उगने का एक नियम है सुर्य उदी तो हो इससे पहले आकाश में लालीमा होती है बिना लालीमा हुए सुर्ज कैसे अब तुने लालीमा परगट कर दी अब सुरज निकले गए तो द्रश्टांत रूपक बाढ़ा उस सुबह का बाढ़ा और उस सुबह का जब समय बाढ़ा तो तुलसी क्या लिखते बिश्वा मित्र समय سुबह जा ली तोकि सुबह का समय कायम शुबह होता है उसे शुबह समय में महर्बानी करके तक्रार मत कर इसका मतलब नव बजे के बाद मैं छूट दे रहा हूँ ऐसी बात नहीं है लेकिन 24 गंटों लड़ते रहें कम से कम यह पांच नमाज पढ़ें नमाज शब्द ऐसे आ गया तो यह सब बंद की सब यह की है ना क्यों लोग लड़ते समझ में नहीं आता है हमारे प्रवाज साब क्या रहे थे उस दिन क्या भगवान राम अयुद्या आये हों कि क्या वो इद का दिन नहीं वो भी इद है जहां मिलन हो जहां कोई आ रहा है जहां प्राप्ती है क्या फर्क पड़ता है तो एक तो सुबह बलो बरत ठीके बाद मैं नव गणों को पूछू नव गणों मुझे तो इन नव गणों का नाम भी रखना है बहुत अच्छा इन नव युवान बोले बापों गोर हर वक्त कता देना बस कोई कारण ने कोई हेतू नहीं और जब शुवेत हुएता है तो ये नव व्यक्ति फिर समर्पन भी कर देते हैं कि दूर दराज हमारे गरीब भाई बहन रहते उनकी शिक्षा की कुछ विवस्ता हो सभ्यता बनी रहे विचार तूटेना कोई प्रलोबन दे कर उनको भाई और प्रलोबनों से वो न करे इसलिए एक जो काम हो रहा है तो ऐसे शुबेतू के लिए फिर वो लोग समर्पन भी कर देते हैं कि चलो अच्छा है आप आपके लिए यहो तो सुबह में तगरार मत करना सुबह सुबह में नहीं बहुत यदि हो जाए शुरू हो जाए तो फिर चाय पी लेना कोई गीत गुन गुना देना अल्ला यह अदा कैसी है इन हसीनों यह अल्मा यह अदा कैसी है इन हसी रूठे पल में नमाने महीनों में रूठे पल में एक पल में रूठ जाए पर मनाने में महीने लग जाए उसने सुबह को काल रात्री बना दिया रूठे पल में नमाने महीनों अल्ला यह अदा कैसी है इन हसीनों सुबह में नहीं सुबह में मुश्कुराओ चाय पिओ नास्ता करो एक दूसरे जोक सुनाओ घर को हरा बना रखो यह पूजा के सब उपकरण है इश्वर की पूजा केवल चंदन गुलाल से ही नहीं होती तुमारी मुश्कुराटों से होती है एक दुसरों के लिए आखों में प्यार आएं इससे पूजाए होती है विश्वा मित्र समय सुब जाने तो एक तो सुबह में नहीं दुसरा यदि आप उजा करते हैं स्वाद्याय करते हैं भजण करते हैं कुछ भी आप करते हैं जो करते हो तो आपके भजण साधन पूजा पाठ ये करते हो ध्यान करते हो अइसे समय में कभी चित्में कुरूधमत रखें कहीं लोग तो मावन रखते और मावन में इतना गुस्सा करते हैं कि मावन इतना तेज तो उनकी मुखरता भगवान बचाएं कहीं लोग मावन रखते हैं तो गुस्सा करते हैं परिवार पर हिशारे में कहते क्यों कल देखना कल देखना आजी दिखाई दिया कल क्या होगा अभी से पता लग गया कि अभी जो ये है ठीक से समझिये बाप धरा पर रहकर जीना है हम सब को इसलिए अपने विहवार बें कुस सुत्र को लेकिन लोग का यहां तो सिर्फ गूंगे और लोगे बहरे लोग बसते हैं खुदा जाने यहां पर किस तरह जलसा हुआ होगा दोस्यंत कुमार में का कहते हैं बहुत मजाया बहुत लेकिन यहां तो सिर्फ गूंगे और बहरे लोगे बहुआन जाने कैसे जलसा हुआ होगा वरत देखो विश्वा मित्र जी करोद करते ना तो राक्षसों को एक शन में जला कर भस्म करते लेकिन यगन यागादी अनुष्ठान कर रहें सोचें कि मैं इस पूजा समय में अनुष्ठान के समय में करोद करूं तो मेरे अनुष्ठान जलकर भस्म हो जाई है इसलिए निकले राम की मांग के लिए अयोध्या की याद्रा की लेकिन वरना उस मात्मा को क्या एक श्राप दे दे राक्षस समाप्त हो जाते हैं जब मारीच और सुबाओं को मारा गया ने तब इस पक्षस से करूध नहीं हुआ क्योंकि यगन चल रहा था करूध तो इन लोगों ने किया सुन मारीच निसाचर कोही ले सहाई दावा मुने द्रोही करूध वहीं से है यहां तो प्राथ काल उठी के सुबख में बगवान ने कहा कि बस निर्भाई जग के करो तूँ जाए अब जाकर यह कि करो नहीं आने दियत तक्रार हर रामाइन का समय पकड़ी है रामाइन का एक टाइम टेबल है उस टाइम टेबल को जो पकड़ लेता है वो साधक बन जाता है रिष्ट को गड़ी रखो जेब में रखो लेकिन आपकी जोली में छोटा सा रामचरित मानस होगा न वो एक ऐशी घड़ी है कि समय समय पर आपको जगाएगा कि तेरा नव बजिगा तेरा बारह बजिगे तेरा ये समय हो गया आपको जागुरुत रखेगा रामाइन अरे कवी रामचरित मानस या गीता या तो कोई भी सदग्रण्द मैं तो वहां तक कहते हूं कोई अच्छा साहितिक ग्रंग जिसमें अच्छी अच्छी कविताएं हो श्लोक हो, मंत्र हो, कोई भी कभी ब्रयोक तो करो सीने पे रखकर सोव सपने भी अच्छे आएंगे कभी ब्रयोक तो करो तो अपने अच्छे आएंगे तो क्रोध तो इन राक्षसों नहीं किया विश्वामित्र जी तो नहीं करेंगे सुनितार का क्रोध करीद है यह सामने प्रक्षा से सब क्रोध के मंदान है और लक्षमन जी तो बहुत क्रोधी भी क्रोध नहीं करते सुबह का समय है और वो क्रोध करें न तो भी लायक थे अब राम जी ने क्या किया यगनमे और लक्षमन जी राम ने तो दोड़ राक्षस को मारा देड़ को मारा है खाली डेड़ को मारा विश्मा मिल एक तो सुला हूँ को पूरा मारा और उसको अध्मुवा करके फैंक देड़ राक्षसराम ने मारा अनुज निशाचर का टकस्न छोटे भाई ने तो पूरा राक्षसराम का संभार कर दिया फिर भी कोई क्रोध नहीं कोई तकरार नहीं गती की बात है डेड़ हमारे उन्हां डेड़ सो मारे है लखन बहुत अद्भूत है लखन नहों तो राम जी अधूरे हो जाए बरत के बिना राम चले लक्षमन के ठीक मेरे देश की मनिशाओ नहीं किया हर मंदीर में राम के दाई नहीं और लक्षमन को खड़ा करना पड़ा इस देश को जैसे बिन्दावन में कहा जाता बिना राधे शाम आधे राधे शाम इसी सुत्र के सनमान में एक ठुनका हो जाए कितना प्यारा है उनका नाचना उनका जो सूर में स्वर्में बंदे रहना कोई मुक्ति की निशानी है यह तो मुक्ति का देश है बहुत अच्छा बाब बहुत अच्छा इससे सहज रहना बड़ा मुश्कीद है काश कोई होता मजबूर कहते है काश कोई होता और कोई नहोता काश जिस के साथ हमको अच्छा लगे ऐसा कोई होता जिस सुत्र से जिस स्वाध्याय से जिस चिंतर से काश कोई होता और कोई ना होता दुजरा कोई ना होगा काश कोई होता और कोई ना होता फिर क्या होता क्या नहीं होता हो गई कविता पूरी काश कोई होता कोई माने उनका नाम उनका सिमरन इनकी याद इनके लिए बहाई आसू काश कोई होता और कोई ना होता फिर क्या होता क्या नहीं होता उसी ख्षण में सब कुछ हो जाता है, उसी ख्षण साक्षातकार की ख्षण है, उसी ख्षण गंगा सागर संगम की ख्षण है, वो ही ख्षण है परमबंदगी की, इस सहस्ता में होता है, रादेशाम अभी अभी एक शब्द बोलते हम तो खिलोने हैं सब खिलोने हैं उमादार जोशित की नाई सब ही नचावत राम गोसाई सब उनकी दारों की खिलोने है और वो सुत्रधार हम सब को नचा रहा है उसी में आनंद है यह जिन्द की आपको नहीं लगता है मैं तो गद गद हूँ फूले नहीं समा रहूँ इमानो जीवन कितना अद्भूत मिला है फिर भी आदमी तकरारों में बिता दे तो अभागा है अभागा कितना सुन्दर जीवन दाता ने क्या नहीं दी दिया आँख दी और वो भी इधर दी यहां देते तो आप उनका अस्तित्व की व्यवस्था को तो आदर दो सलाम तो करो इस अस्तित्व की निरणे को यहां दिया यहां देते तो जश्मा आम परवापड़ अब आप देखें कितने अभद्र लगते कढ़ंगे लगते कैसे कैसे विकलांग हो जाते हैं क्या संदर्ता दिये ठाव इश्वर संदर्य प्री है इश्वर को संदर्य जहां भी संदर्ता देखो ने हाँ कामना मत करो शिकार द्रश्टी मत रखो लेकिन जहां भी संदर्य देखो वहां ब्रह्म में उतर रहा है गीता का विबूत योग तो पढ़िये जहां कुछ अच्छा ही दिखे अरजुन वो मैं हूँ किसी में तेज देखो तो व्यक्ति को मत देखो मुझे देखो किसी में विद्या देखो तो व्यक्ति को मत देखो मुझे देखो किसी में रूप देखो तो वो मैं हूँ और हम क्या रूप देखे तेज देखे तो इरिशा करते हैं या तो शिकार करते हैं आँखे शिकारी नहीं होनी चाहिए आँखे पुजारी होनी चाहिए हमारी आँखे शिकारी है पुजारी न बन जाए आँखे न तेरे हुशन से गरज न तेरे रूप से गरज स्वामिराम तिर्थ ने लाहोर की वो मशूर नत्यांगना को देखते समय ये पंक्ति कही थी जा रहे थे बादशाह राम और वो नर्तकी अपने कोठे पर सजजग ग्राकों को निमंत्रित करने के लिए पूरी सजी हुई थी पगत स्वीं की माँ और नर्तकी का जो बेद था दर्भ यहाँ पंद्रह वीश लोग यहाँ पंद्रह हजार लोग करीं पंद्रह यहाँ ओर्द्रह कुछ प्रहक अज़ कोठें के लिए में बजल कोठी बढ़िए जरते हैं ले लो मालकों उस में जनक जनक जो भी बाज़ पाएं लिए जनक जनक बाज़ ना तेरे हुशन से गरज ना तेरे रूप से गरज स्वामी राम तिर्थ ने लाहोर की वो मशूर नत्यांगना को देखते समय ये पंक्ति कही थी जा रहे थे बादशाह राम और वो नर्तकी अपने कोठे पर सज्धक ग्राहकों को निमंतरित करने के लिए पूरी सजी हुई थी पगत्सी की माँ और नर्तकी का जो भेद था था यहाँ पंद्रह वीच लोग यहाँ पंद्रह हजार लोग जानका जानका मुवी पाए जानका ले लो माल को उसमें नाची रे बादे भुभां ते नाची रे बादे रुभां तयार सद्धस के तयार हुई थी नर्दकिया और बादशार आम वहां से निकले देखते रहते हैं ठाड़े से रहते रहते हैं अनिमेश, एक साधू पुरुष, गेरुवे कपड़े पहने हैं, और एक जगत को मोहीत करने वाली अपना उनका शाथा हो, उनके सामने बसे, भए थकित जिमि चंद्र चकोडा, और साधू की निगाह सहन करना बहुत कठीर होता है, तो विकारी की निगाह, कोई भी सहन कर लें, लेकिन जिनकी आँखों में उपास्त ना होती, इन आँखों के सामने नजरे मिलाना बहुत मुश्कील पड़ता है, तो कुछ देर तक बाबा देखते रहे, तो उनका सीड नीचे उगए, और भी नर्तकी ने कहां कि बाबा रास्ता भुल गए आप, आप को तो सन्याज आश्रम जाना चाहिए आप कहां, जोगी जाओ रहे, यह तो प्रेम की है नगरी, यहां कहा आ गए तुम, यहां तो प्रेम ही है पूजा, और मेरे रूप को इस तरह देखते हैं, वो सरक्सर कलम हो जाते हैं, तो एक दम सावदान होकर मुश्कुराद यारे, ना तेरे उष्ण से गरज, ना तेरे रूप से गरज, मैं तो परमात्मा की कलम देखता हूँ कि कितना सुंदर चित्र निर्मान किया, सरकलम की कौन चिंता करे, मैं तो गोविंद की वो, वो पीछी देख रहा हूँ कि क्या रंग पुरा है तुरे में, क्या रूप है, जहा तो सुबह सुबह तकरार मत करें और फिर भजन, साधन कुछ करते हो यदि स्मरान कुछ कुछ करते हो कुछ करते हो तो मेरा कोई दबाव नहीं सबसे स्रिष्ट तो साधना ये है कि कुछ न किया जाए होने दिया जाए कुछ भी न किया जाए वो सर्वस्ष्ट साधना है जो होता है वो होने दिया जाए क्योंकि एक अनियती वाद है मानस में क्योंकि होने दिया जाए और जब होने दिया जाए इतनी छूट आप अस्तित्व को दे दोगा न तब क्या होगा हो यहीं सोई जो राम रची राखा हराम रची राखा नहीं राम रची राखा कभी अशुब नहीं होगा फिर हराम रचे तो अशुब राम रचे तो शुब क्योंकि राम है मंगल बवन मंगल हारी यह तुलसी का नियतिवाद राम किन चाहे सो कुछ भी न को अब इसका मतलब यह नहीं कि हम निश्क्री हो जाए जान देना कोई भी किसी भी सुत्र का गलत अर्थ मत करिये कोई फिर यह सोचे कि लो बाप उन्हें कह दिया कुछ नहीं करना तो पूजा न करे, पाथ न करे माब आपको प्रणाम न करे, मरियादानों निभाए यह न करे, यह न करे, ऐसा गलत अर्थ यह सब जरूरी भी है विवेक से जितना हो करो लेकिन सर्वोतन सिद्ध यह जो सर्वभूम बात है उसमें तो यही ही है कि कुछ भी न करना बड़ा मुश्किन है अब कोई कहे कि कुछ भी नहीं करना लेकिन हम किये भी ना तो नहीं रह सकते तो क्या करना, तो स्वामी शर्णानंजी महराज एक जवाब देते है तो दो काम करना सबसे उत्तम तो यह है कि कुछ नहीं करना लेकिन करना ही पड़े तो दो काम, ध्यान रखना क्या, बुरा ही न करना जितनी हो सके इतनी भलाई करना अब आप देल कि धरती पर ही हम चलना सीके बस और उड़ान बुडान भरनी ही नहीं है यह इतना उचा बैटा हूँ वो भी व्यवस्ता के नाम पर मेरा बस चलता तो मैं आपके बीच में बैट कर गाता यह तो एक व्यवस्ता है मेरी कि मैं आपको देख पाऊँ आप मुझे देख पाए इसलिए है जहां है इतना इस सौ साल जो हमारी एक बात है कि सौ साल क्या हूँ इसमें जितने साल हो इतनी साल की एक छोटी सी उम्र में थोड़े सुत्र समझ जाए ने तो आद भी कितना आनंदित रह सकता बड़ा आनंद में जिया जा सकता है लोग रोते हुएं यानि दुख से क्यों जीते हैं वो आश्चरिया आनंद में जिना आश्चरिया नहीं क्योंकि आनंद हमारा स्वभाव है सच्चिदानंदरूपाय विश्वत पत्यादी भेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमहा श्री मत भागदा बन सकती है कुछ न करना सबसे बड़ी बंदगी है जैन सादू क्या करते है जैन मत में यही है भुख लगे खालो निंदाए सो जाओ साहज बिल्कुँ पुरी जैन परम पराई बुद्ध से और जापान ने जिसको ज्यादा स्विकार कर लिया जैन परम पर यदि करना ही पड़े तो दो बात ध्यान रखे बुराई न करे भलाई करे स्वामी श्रणा अनंजी आगे कहते है भलाई करने का एहंकार न करे कितने जैसे बच्चे को हम सिखाते हैं चलना जैसे आद पकड़ कर बच्चों को सिखाते हैं गिरन जाए उसको आनन दाए हमको आनन दाए और वो चलना स्वातन तर सिख जाए क्या हो बेटा बड़ा हो जाए फिर भी बाप माबाप करे एह पापा पगली कर ले बेटा आये मुन्यों वीश वीश साल का होगा है भी तब भी ये धंदा करना नहीं उसको स्वतंत रूप में चलाने के मेरे देश के सद्गुरों ने चलन गाडियां पकड़वाई है कि लो बेटा चल सादक चल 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 पर जब चलना सिख जाता है तब दूर खड़े-खड़े तालिया आरे मेरा बेटा सिख गया मेरा बेटा चलना अप दीपो भवाई अब तुम तेरे पैर से चल तेरे विवेट के प्रकाश में तेरी राह तक चल अप दीपो भवाई तुलसी लिखते हैं यह सब बीज तुलसी के किसी गुरु को अपने शिशो को बस ऐसे तयार करना चाहिए भाकि फिर उसको सदा सदा वोसा नहीं रखना वो खुद चले यह सब को करना तो धरापर की सब बात है कुछ भी न करना सबसे बड़ी साधना अब किये भी न रहना सके तो कम से कम बुराई न करे भलाई करे और भलाई करे तो इसका अभिमान न करे और इससे भी मुझे बहुत बड़ा अच्छा लग रहा है कि भलाई करें और अभिमान तो न करें चलो लेकिन की हुई भलाई से दुसरों की स्वाधिनता खत्रे में हो जाए इसा मत करा दुसरा स्वाधिन हो तुमने भलाई की और विचारा जिनकी बराबारमश रहे और उनकी स्वाधिनता तुट जाए तो तुम्हारी भलाई गंगा जल में कुछ शराब के बुंद मिल गए रहा तो गंगा जल लेकिन कुछ बुंद जरूर अंदर गिर गए शराब के और मुझे कोई कहा है ने प्रेम के बारे में तुम्हें ये सब सुत्र प्रेम के और मोड़ दे प्रेम में कुछ करना नहीं है प्यार में करना अज मुझे पुछा गया प्यार और प्रेम में अंतर मेरी समझ में तीन है प्यार, प्रीती, प्रेम तुरी कौन है प्यार किया जाता प्रेम किया नहीं जाता अब प्यार, प्रीती, प्रेम हम समान अर्थ में लगा दे तो कोई आपती भी नहीं है लेकिन जिसने दिल से कुछ महसूस किया है उनकी अनुभूतियां उसका विशलेशन कर सकती है प्रथक्रन कर सकती है प्यार उसको कहते हैं जो किया जाए जो उड़े, उगे, जो उगा जाए कभी-कभी अचानक आदमी को बस प्यार फुटाएं प्यार का एक्षित्र है प्रीती उसी को व्यासपिट कहेगी कि जो प्यार प्रगट हुआ है उसका फैलाव होना एक दुसरों में इस प्रीती का प्रवाह बढ़ना वो प्यार बढ़े उसको प्रीती है कैसे एक दरस्टान देकर आप सोचे प्यार हैं जैसे एक बीज से ब्रिक्ष का पौधा निकला ब्रिक्ष हुआ और प्रीत हैं ब्रिक्ष का फैला फिर छाओं में अब जब तक वो बीज था तब तक हमको उसकी सुरक्षा करनी पड़ती थी कि उसको ज़्यादा दूप न लगे ज़्यादा पानी न हो जाएं कोई बकरा उसको चर न जाएं ये सब जयान रखना पड़ता था लेकिन जब एक बड़ा बर्गत का पैड़ हो जाता है तब वो शत्कों को आश्रही देने लगता है उनकी छाओं में लोग विश्राम करते हैं फैला सब नर करही परस पर प्रीदि ये फैला सब की ओर प्यार प्रगत हुआ सब और फैला उत्परी दे तब प्रेम क्या है प्रेम तो वो आसमा है जहां सब उठते हैं फैलते हैं और आसमा बिल्कुल निरलेब और निर्मल सब को संभाले हुए है उसी का नाव है इसलिए प्रेम शब्दों को इधर उधर प्रेम शब्दों को प्यार है यह अच्छा है प्यार है प्रेम ने प्रेम तो आकाश है देम शब्दों उनमे ही तो यह सब चल रहा है प्रेम रूपी गगन में पृत्वी है पृत्वी में कोई ब्रिक्ष निकलता है फिर फैलता है उनके फल होते हैं ये सब प्यार पीटी का संसार प्यार पीटी का ये सब नरतन है लेकिन प्रेम है बहुत असीम आकाश इसमें सब होगा जिसको रामायण प्रम प्रेम कहता है पूरण प्रेम की संग्या देखे मैंने तो विवेका चुडामणी के आधार से मैं जहां ब्रह्म शब्द लेता हूँ तो वहां ब्रह्म का परियाई प्रेम कर देता हूँ यह अपनी रीत है क्योंकि राम ब्रह्म है और तुलसी ने लिखा है रामगी के वल प्रेम कि आधार जानी ले हूँ जो जान कि आधार जानी ले हूँ जो जान कि आधार मेरे मन में जहां ब्रह्म शब्द है उनका परियाई प्रेम बन जाता है बस ब्रह्म आकाश तो प्रेम आकाश ब्रह्म समुद्र तो प्रेम समुद्र ब्रह्म अगाध तो प्रेम अगाध जो साथ साथ सुत्र में विवेक चुडामनी से आपकी सेवा में रख रहा था शंक्राचारी कहते आकाश वत निर्मलम ब्रह्म के बारे में कितनी कितनी बात है जगत गुरु ने आकाश की तरह वो ब्रह्म निर्मल है अब ब्रह्म का परियाई जब प्रह्म करूँ तो प्रह्म निर्मल है इस से ज़्यादा पवित्र कोई चीज नहीं प्रह्म के समान कोई निर्मल चीज नहीं निर्लेव आकाश निर्लेव है दूसरा सुत्र और मेरी वियास्पिट को अर्थ करना है तो मैं कहूं प्रेम निरलेव है निरलेव प्रेम सिर्फ एहसास रूह से महसूस करो इसके ज्यादा कुछ निरलेव प्रेम की देवता तीसरा शब्द शंक्राचारी भगवान कहते है निसीम म्रम निसीम है सीमा से मुक्त है प्रेम कोई सीमा में आबद्ध नहीं होता सीमा से मुक्त है प्रेम जानकी के नुपूर के कनक बिंदू बरत जी ने शंगवेर पुल की सिशंपतरू की भूमी के नीचे जब बरत जी ने देखा रात्री में सब को सो गए राम को मिलने जाते हैं और गूह का हाथ पकड़ कर कहते हैं कि बगवान तेरे यहां रात्री रुके थी वो कौन जग़ा तो वो शंपतरू के नीचे ले जाता है वहाँ वो कुश पात्री देखी और जानकी के कनक बिंदू देखे तो भरत को जानकी देखने लगे निसीम प्रेम हो जाता है कनक बिंदू में सिता के दर्शन हो जाता है देखे तो सामल धवल हिलो रे पुलक सरीर भरत कर जो रे गंगा जी का शाम जड़ देखा तो राम दिखाई देने लगे जमना जी का गवर जल में भरत को लक्षमन दिखाई देने लगे निसीम प्रेम सिमा से मुक्त होता है शंक्राचारी महराज एक चौथा शब्दे यूज़ करते हैं निस्पंद प्रेम निश्चलो निश्चल होता है निस्पंद उसमे कोई स्पंदन नहीं कुछ समय हुआ फिर नहीं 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 हुआ पर हम सब्दम यूज कर लेते हैं हमारे गुजराती मत कहते हैं लोग शुरुवात में कहते हैं लव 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 I love you मैं समझ में नहीं आता कि जिसके आगे आई हो और पीछे यू हो उसके बीच लव रह कैसे सकता होगा जहां मैं और तूं का बेद वहां लव कैसे रह सकता है I मानी मैं यू मानी तूं जहां इतना द्वाइत वहां पुर्ण प्रेम कैसे और मेरी ये बात सुनकर विदेश के कहीं भाई बेन किसी को लिखते हैं I love you लिखते लिए लेकिन I पर चौकड़ी कर देते हैं लूव कर यह बोल बोलतक रहां रहो पहलए करें हम लूव करते हैं लूव कर अमरीका में आँ मैंने का की वह ये बेन लोग अपने पती को तूं तू करती है ठीक है? सब को जिस की जैसी जिस की माच लिकिन पुराने लोग रहे तो दियात में रहे तो जरा पती को पत्नी तूँका है तो जरा जरा है साथ भाकि किसको में मना नहीं कर रहा ये भी ठीक है अच्छी है मैं तो पर लिबार अबरे का जब गया तब कि एक बहन ने अपने पती को तूँक चाह कर बुला कि सुना तू इधर आतो तू मैंने सोचा की बांचा होगा निकला भर्थार मुझे लगा की बांचा को बुला रही होगी ए तू आतो नीचे आतो तू निकला भर्थार निकला भर्थार कि भी हमारे पूराने चित में चराद बैठ नहीं पाया इसलिए पाकी तो जरूर तू को तो यह बनी गटना है तो हमको अमरीका में एक बेहन का है बापू हमको भी होता है कि हम पती को तू तू न करे लेकिन मैं उनके पती के रुबरुमा मुझे कहा कि हम उनको तू नहीं कहते हैं तो वो गुसा करते हैं कि तू मुझे लव नहीं करती हो कर तू तू मैं मैं करते रहो प्यार प्रिति की सरहदे हो सकती हैं प्रेम निसीम निस्पंद स्पंदन नहीं उतर चढ़ाव नहीं कभी हुआ कभी यह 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 निर्विकार हो फिर वही सूत्र ब्रह्म निर्विकार वैसे प्रेम निर् शुन्या, आकाश के सब लक्षन है, ब्रह्म के साथ के तुल्ना करते हो, आकाश अंतर बाहिये शुन्या है, उसका विभाग नहीं है कि आकाश के अंदर वो बाहरा सब, आकाश में कोई अंतर बाहिया अभेद नहीं होता, प्रेम में अंतर बाहिये का भेद नहीं होता, दोनो अब देखो भरजी बाहर पादुका के पूजा करते हैं और बीतर हियसिय रगुबीरू अंतर बाही का बेद नहीं है नित पूज़त पादुका राम का उता रहे राम ही है तो बाहर पादुका के पूजा बीतर पुलक गात हियसिय रगुबीरू अंतर बाहिय शुन्या उसको प्रेम कहते है अनन्या अनन्या होता है फिर अद्वयम शब्द ब्रम के लिए शंक्राचारिया तो यह सब सुत्र मेरी समझ में प्रेम में लगते है प्रेम ऐसा है ऐसा प्रेम यदि किसी से करो ना तो उनकी कभी बुराई न करो जिससे प्रेम करो उनकी बुराई न करो और बुराई न करो तो बलाई करो और बलाई करो तो बलाई का एहंकार न करो अब श्रणान जी के सुत्र उधर गुमा दो बलाई करो और किसी प्रेमी की बलाई करो ना तो फिर कभी इस भलाई का एहंकार मत करो और मैंने भलाई की ऐसी परतंत्रता उसको न दो उसको स्वाधीन बनाए रखो उनके स्वाधंत्र को आदर दो प्रेम का कोई हक न मांगो प्रेम में हक मांगना वो प्रेम के हक में नहीं है प्रेम का किसी से हक मांगना वो प्रेम के हक में कभी नहीं है यह बहुत गलत मारे प्रेम हक नहीं मांगे वे हवार मांगेगा दुनिया की स्वार्थीली जबाने मांगेगी प्रेम कभी हक मांगेगा प्रेम देवता के हक में एक बात ठैरती नहीं है प्रेम किसी से करो तो बुराई न करो भलाई करो भलाई करो तो भलाई का एहंकार न करो और जिससे प्रेम करो उसको स्वाधीन रखो उसको परतंत्र मत करो तुम पत्नी होगी तो पती को वश करोगी परतंत्र लेकिन तुम प्रेमी है तो कभी जिस से प्रेम करोगे उसको वश नहीं करोगे नारी भी बस नर्सकल गुसान लेकिन जो प्रेम करेगा स्वाधीन छोड़ेगा यह अच्छा शब्द है स्वाधीन जिसके प्रती प्रेम है उससे हक न मांगो उसको स्वाधीन रखो और उनके प्रती उदार रहो उनके प्रती उदार रहो शायद वो कोई भूल कर दे तो उदार रता से उनके प्रती उदार ये रखो प्रेम उदार रहो यह सब प्रेम सुद्र है मेरे अनुबहु में जो आ रहा है सुक कहरा हूँ आप परखना परखन्दा गुजराती में लिखा है परखंदारे कोई आदल अभी परखन्दारे कोई आदल माद अभी प्राहित्ना बाग सुबह सुबह में तकरार न करें और यदि भजन स्मरन कुछ करते हो स्वाध्याय ध्यान कुछ भी करते हो तो वो समय कभी किसी से तकरार न करें तेसरी नमागी भोजन करते समय कभी कोई करत अ था अन्नम ब्रह्मेति व्यजानात उपनिशतकार कहते हैं ब्रह्म अन्न ब्रह्म हैं भोजन करते समय नहीं भोजन का समय होना इससे पहले सब हिसाब किताब करके खाली हो जाओ भोजन के समय लोग तकरा करते सुबह में तकरा करते पूजा पाठ करते समय तकरा फो ऩो जिन्दगी का अर्थ क्या है? हराजन के समेह तकर आर्व का हराजन के समय नहीं सुबह के समय नहीं भो जाएं नहीं रन्देला पिड़ा रहा है गुज्रातिमा का recording बना ईरशयुक्र रह जाती है क्योंकि तकरा तकरा क्या जिन्दगी है चौथा कोई यात्रा पर निकलो उसी क्षण तक्रार न करो यात्रा का हर्थ में कोई तिर्थी यात्रा हर यात्रा है या कदम उठा कर चलो यात्रा ही शुरू हो गई है गर से दफ्तर जाओ ना तब तक्रार करके मत जाओ खुद भी तकरार न करें और तकरार पैदा करने वाली कोई व्यक्ति घर में हैं तो वो भी न करें क्योंकि सुमीरी गजानन किनह पयाना यात्रा केवल हरिद्वार जाना ही यात्रा नहीं इमानदारी से दंदा करते हो और तुम हाथ में अपनी बेग लेकर तुमारे दफ्टर जाओ तो ये तुमारा दफ्टर भी तुमारा यात्रा स्थान है ऐसे जीवन दर्दी पर रहो बाज बाव इतलो बेदो बोले बावन बारो भले बोले तू ही या रहे जमीन पर दर्दी पर याद्रा के समय बच्चा स्कूल जा रहा है उसी समय तक्रार न करो यह उनकी याद्रा है विद्या मंदीर जा रहा है उसी समय तक्रार छीक नहीं पतनी कहीं कायरिय में जा रही है उस समय तक्रार न करो सभी आत्रा है पाँच वा अरंतिव आखिरी नमाज रात्री में सोते समय तक्रार करो तक्रार करके कृपिया कभी मत सोना एक तो तमस प्राकूतिक अंधेरा चाया हुआ हुआ है रातवे दुसरा तुमने अभी अभी बत्टियां भी बुजाई है तुमारे द्वारा निर्मीत अंधेरा भी आपने निर्मान किया है और तीसरा तमस कुरूद का तीन तीन अंधेरे में जो विश्राम का समय प्रभु ने दिया उसमें हम कितने संताग गरस्त रहते सोते सब उससाब किताब कर लेना भ fel नहीं तुझको ये कहा था तुने मुछ को ये कहाता भुल जाओ चलोजोजो अब सोना है चलो मुष्कुरा करके सोते समय तक्रार लेकिन मैंने देखा है कि करीब करीब इन पांचों समय पर ही ज्यादा तक्रार होती है ख़बर नहीं हद है हो क्या गया है सुबह से शुरू सुबह निकी संज्या शुरू हो जाती है बचो और ये कोई मेरी ज्यादा मांग तो नहीं है मैं इतना तो अधिकारी नहीं कि आपके इतना मांगो ये कोई ज्यादा मांग नहीं 45 सालों से मैं लोगों के सामने बोल रहा हूँ क्या मुझे इतना अधिकार नहीं कि मेरे शुरूताओं को कहूं कि मेरी जोली में कम से कम इतना तो दो कि बापो हम सुबह में नहीं तक्रार करेंगे हम भजन के समय नहीं तक्रार करेंगे हम भोजन के समय कभी क्रोज नहीं करेंगे हम कभी कोई कहीं जाता होगा उस क्षण तक्रार करके अब शुकन नहीं देंगे उसको और हम सोने से पहले इसाब किताब पुरा करके परम विश्राम के लिए यतना नहीं कर सकते आप है और यदि ये भी न कर सको तो खुदा जाने यहां पर किस तरह जलसा हुआ होगा यहां तो सिर्फ गुंगे और बहरे लोग बसते कहीं ऐसा तो नहीं कि अंधे की नगरी में में दरपन बेचने आया हूँ बहुत पुराना विचार है न अंधो की रमश पारेखने भी कुछ ऐसे कि अंधो की नगरी में में दरपन बेचने आया हूँ कहीं ऐसा नहो कि इतने तो कर शबते हो इसमें कौण बड़ी बाथ रूपया लेना ने देना ने पुजा करना ने पाथ निए तिलक करना ने पद्राम नी करना ने कुछ करना ने हम बस нет जाता है, एक किया जाता है, फोटोग्राफ्स लिये जाते हैं, ख़वर नहीं क्या-क्या होता है, भजिया खिलाए जाते हैं, यह सब अच्छ है, यह सब आपका बाव है, सवाल ही नहीं है, और अब तुम यह आपके साथ इतना मिल चुका हूँ कि आप न खिलाओ तो मैं दूरी रखे वो व्यास पीठ नहीं वो राज पीठ हो सकती है राज गादी हो सकती है मेरे देश के रिशियों की व्यास गादी कभी नहीं हो सकती दूरी न रखे यह तो आप ज्यादा है वरना मैं आप सब को यहां बिठा हूँ इधर इधर बिठा हूँ और बोल बोल कर गा, देखो क्या बात है, ऐसा है है, ऐसे करो, लेकिन अब क्या करूँ, सब हो गए, ज्यादा बुलाओं तो, आरती के समय भी ज्यादा मता ना पैसा है, ओलो रमेश, मैंने जो पांच बात कही ठीक लग रही है, बिल्कुल ठीक है, माजन क्या मलागे से हैं, बराबर से हैं, हमारा जो निट्यशृता जो है, उनको पूचो ने ещё는 बाफ सुने कृता मैं प्रह मेने तभी तो सुनते हैं, कभी जगह मिले नह मिले, ब्यवस्ता ह॔, नहो, अफमान हो, फिर भी सुने जा प्रही है, इतनी सालों से उनते जा जा है, बहुत अच्छा है। दमा दम दमा दम दमा दम दम कृपी दान है कि लना में दमा दमा घज है कि बीक दमा अंद निलेश क्या माधल कीव गरस तो नयरो national कीविक गजया ninth दुस도 है नारो बेलेश करआयाários एव्रेस्प सिह्टराव मिलन marc आउ थाई से, गुनवन तवावडी आके हैं गया से, हकाना तुमारे काई पूस्वान हो है नहीं कहा है, कहीं तो भीचारो बद्धू के एक बश्बभवाद। बाप, इपांच बंदगी है, यदि हम कर सकें, मैं तो आपके प्रतिममता की कारण कहे जाएं, जो धरापर की बाते समझें, उसको सोचें, तो भगवान ने भरत जी को कहा, प्रभुकरी कृपा पावरी देनी, मैं पादू का हूँ, पादू का मैं हूँ, तो भरत जी ने कहा, तो प्रभु पादू का बन जाए, आप भवन चलो, पिता की आज्या भी रह जाएगी, और बात गटना गट जाएगी, जवाब सुनिये प्रभु का, प्रभु ने कहा, कि भरत जो काम करना है, वहाँ पादू का जाएगी, तो काम नहीं होगा, क्योंकि वहाँ तो मैं जो प्रत्यक्ष भगवान हूँ, उनको भी भगवान मानने वाले लोग नहीं है, रावन मुझको तपस्वी कहता है मुझको गालिया बगता है जो मैं साक्षात ब्रम्म हूँ मुझे भी वो भगवान मानने को राजी नहीं मेरी पादुका को भगवान कैसे मानेगा हूँ पादुका को किबल जुत्य समझेंगे बोले तो मुझे जो काम करना है वरना तो मैं गर लोटा था कोई फर्क नहीं पड़ता पादुका जाती लेकिन ये पादुका को मानने वाले नहीं रावन आदी तो पद को मानने वाले है पादुका को मानने वाले कहा है ये तो हरी मिर्ची है रावन हरी मिर्ची है हरी मिर्ची को बंगाल में लंका कहते है ठीक है? बंगाली बाशा में हरी मिर्ची को लंका मुझे बहुत रासा आया, बहुत अच्छा लगा तिखी होती है लंका में तो तिखापन है मुलबाद तो हमारी है, सम, सम, सम सम पर रहना तो जहां मुझे जाना है, जो काम करना है वहाँ पादुका को मानने वाले कोई नहीं है सब पद को मानने है वहाँ तो मुझे स्वयम ही चाना होगा इसलिए मैं पादुका दे रहा हूँ तो पादुका ले ले और बर्द जी की मान सिखता बर्द जी को पादुका जब मिली तब तुलसिदाजी एक पंक्ती लिखते हैं अयोद्या कांड में गुस्वामी जी के शबद में भरते मुदी ते आव लंब लहे बरते मुदी ते आव लंब लहे ते अस सुख जैसे सिराम लहे ते ये भरत मुदी ते आव लंब लहे ते ते अस सुख जैसे सिराम लहे ते इधाने करुणा इधाने के जनव जूद जावी के प्रजाद प्राद में प्रजाद पाने संपूत भारत सनेह रतन के आखार जनव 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 प्रभुकरी कृपा पाई निनी साघर परत शीषण धाई निनी भरत मुदित आवनंब लहेते असे सुख जैसे ये राम रेते असे सुख जैसे तो दो अवतार राम के फिर रामकाल में हुए है भरत का प्रेमावतार और पादू का अवतार है सिताराम का तो राम प्रेम मूरतितन आहि भरत का मन तो भर है इसलिए प्रणवव प्रथम भरत के चरना क्योंकि उनको तो राम चरन पंकजमन जासूं ब्रह्म पर ब्रह्म चड़ाने का क्या फाइदा बरत जिब भेद भक्ती विचारते हैं कि मेरा ठाकू में चेरा ये मेरा गुरू में उनके इसलिए में कहते चला कि गुरू और शिश्य में कभी अद्वैत नहीं माना गया हमारी यहां अद्वैत का सिध्धांत लेकिन गु अधिमल कहते तो बिलकुल अद्वैत हो जाता और यहां द्वैत चाहिए तू ठापूर हो चेरो तोहे मोहे नाते अनेक मान ये जो भावे तात मात गुरू सखात सब भीदी ही तुमेरो तू दयाल दीन हो तू दानी हो भिखारी हो प्रसिद्ध पात की तू पाप पुंज ह तो गोस्वामी जी कहते हैं इस भरत जी के चरण को में पर्थम प्रणाम कर रहा हूं जिसका नेम वरत वरणन नहीं किया जा सकता राम चरण कमल में जिसका मन भवर बन करके सदा सदा लुब्ध रहता है ऐसे प्रेम मूर्ति भरत तमाम धर्म का निर्वाहन कर दे बरत को देखते ब्रमचरिया ब्रमचरिय का धर्म सिद्ध होता है बरत जी को देखकर गुरुस्था का धर्म भी संपुर्ण दिखाए देता है और कल हम चर्चा कर रहे थे सोचिय जती प्रपंच रच बिगत बिवेक बिरा करम तुटा है सन्यासी कौन जो प्रपंच से मुक्त हो मैं कल हमारे कथाकारों को मिल रहा था कथाकार बाइवेनों को बाते कर रहा था तो सब ग्यवस्था पर उसको कह रहे थे कि बापू की कथावें से आपको अच्छा क्या लगा बोलो इसको क्या अच्छा क्या लगा तो मैंने कहा कि अच्छा लगा वो तो बोला लेकिन आपको अच्छा नहीं लगा वो भी बोलना ताकि मैं सुधार करूं ताकि मैं भी सोचू तेरे मेरे हाथ में पत्थर मैं भी सोचू तू भी सोचू तेरे मेरे शीशे के गर मैं भी सोचू तू भी सोचू लोकसभा में मादवसी सोलंकी नहीं शीर का तब मिनिस्टर थे तेरे मेरे शीशे के गर मैं भी सोच दूबी तो भी सोच तेरे मेरे हाच में पत्थर अबी सोचू तो अधि नहीं तो स्वावा भी कैसे बोले लेकिन हमारे स्वामी जी महारा ते बुठे बापु आए यह खम को अच्छा ने विनोद में कह रहा है दिór बड़े प्रसंताब से स्वामी ची कहे एक बस तो हमको अच्छा नहीं लेगे बोले क्या दो दीन से आप भगवे कपड़े पर जो प्रहार कर रहे हैं मेरबानी करो ना आप मुझे बड़े प्रहम से कह रहे है वो मेरा मेरे कहने का सूर्थ तो समझी रहे कि में कोई यालोचना के रूप में नहीं के था बगवे कपड़ों के प्रती मेरी आँखों में कितना सनमान है वो तो कोई मेरी आँखों से जाके तो पता लए आपकी आँखों से नहीं पता कोई मेरी आँखों से देखे तो समझे कि तुम मेरे क्या हो तूह मेतं एंगावि दिर्टखर, वीकावि लुदर काए वाहुता अबादा है disrupt काई। समां इनी कर, समां कर, ताहि महीजी तुह दे वताओ, तुही दे वताव तुहे दे सारह माँ दोहा दो è दे वताओ, तुही दे वताओ बहुत रात लेखी चरगों में सुगादू पवंचेडे सरगं मेंनो भी सुगादू बहुत रात लेखी चरगों में सुगादू पवंचेडे सरगं में दोड़ी सुगादू तुमें बेख गर्यादू कि जैसे भरी उस्ता कोई सुगादू कोई मेरी महाद को से देखने के संजे तुमें देख गर्यादू जिदर देखती हूँ उधर तुम की तुम हूँ नजाने मगर किन ख़्यारों में गुदू मुझे देखकर तुम ज़रा मुस्किदारों नहीं तो मैं संजु मुझे से खफा हूँ तुम मेरे मुझे तुम ही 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 तुम तो कल कह रहे थे कि बाबु बस मुस्ते हस्ते अच्छे मुस्कुराट के साथ करें। बस भगवे कपड़े पर आप जो कह रहे हैं ना वो जरा मेरे सूर को समझते हैं। लेकिन सोचिये यती प्रपंचरत वो सन्यासी वो यती वो विरक्त जो प्रपंच में हैं उसकी अलूचना होनी ही चाहिए। मानस ने की है इसलिए अब देखो धनुशी एग्या में सब राजा जनुश नहीं तोड़ पाए तो मलान हो गए तो तुलसिदाज जी ने द्रश्टांत कों दिया सन्यासी का दिया। कैने द्रश्टांत कि युद्माने सब्रेश्टांत क kicking का विर कान मानू करन जामवनत्अ का दिया मंओं। ने ऐसे कोई माला ये पहने थी लेकिन उनके समान कौम सादू है लाकि वेश में तो बंचक भगत कहा ये राम के किंकर कंचन कोग नाम के कालने में बैठा था बड़ा सन्यास का रूप लेकर प्रताब बानवाला वो कपट मुनी बड़ा शुंदर रूप लेकर बेटा था समाजने उसको पुजानी और हनुमान आज भी पुज्ज है क्योंकि प्रपंच रत नहीं है प्रपंच से मुक्द है प्रपंच रत भरज्जी में प्रपंच नहीं है प्रपंच मुक्द है मोई समान को अपने को साई दिरोही कहते पर पंची पप्त फिर दो शब्द पर कुछ और ध्यान दे मानस क्याधार पर बिगत विवेक विराग ऐसा सन्यासी मृत्यू के बाद अपसोस के योग जिसमें विवेक नहीं वह राग्य तो सिदा सार्थ हो गया कि जिसमें विवेक हो वह राग्य हो वही सन्यासी भरत के विवेक के बारे में क्या का है विवेक को हंस का रूप माना गया भरत हंस रविवंस तड़ागा भरत हंस रविवंस तड़ागा जानम तिन गुन दोस तड़ागा भरत हंस रविवंस तड़ागा लेकिन भरत के विवेक का एक रूप तुलसिदाज जी ने बहुत सुन्दर क्रमशह दिया है मानस बे जनकराज और महामुनी वशिष्ट जी कोई निरने पर नहीं है वशिष्ट जी ने तो कह दिया चित्रकूट की सभावों में कि मैं बड़ा बुद्धिमान आदमी लेकिन मेरी भक्ती भरत भक्ती बस भैमती बोरी मेरी बुद्धी भरत के भक्ती में डुब गई मुझे विचार करने की ख्षमता ही खतम हो गई मेरी बुद्धी चलती ही नहीं मुझे माप करो पशिष्ट जीन आत उपर उटा दे और जनकराज भी कहते हैं कि भर्त अध्भूत है ब्रह्म विचारों में मेरा मन चलता है लेकिन भर्त को देखता हूं तो समझ में नहीं आता कि क्या निर्णई करो फिर सोचा कि अब तो राम को कहे कि क्या निर्णई करें राम को पूझा तो भगवान राम ने कह दिया कि मेरी इच्छा तो यहीं कि भर्त जोका है सो करो बदे कुछ करना लेगा अब राम जी ने इसा कहा तो तुलसी जी लेखते हैं कि उसी समय मुनी और जनक सब संकोच में पूरी सभा डूब गई कि अब करें क्या भर्त का चेहरा देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि अब क्या किया जाए जनक का पंच विफल वशिष्ट जी का पंच विफल अब दोनों ने मिलकर निर्णे किया कि कोई एक सरपंच बनाया जाए जो इसका फैंसला करें सब डूबे थे अब क्या करें अब तब तुल सिदाच जी मैं कल थोड़ा सपर्श कर गया था उसी को उठाओ सोक गनक लोचन मति चौन आसोक गनक लोचन मति चौन पवरानक द्रश्टान तुल सिदाच जी ले आए इराणी कसिपू इराण इरन आक्षण के तें पृत्वी को एकदम अपहरन करके ले जाता कोई निरणई नहीं आता तब शोक रूपी कनक लोचन सोक कनक लोचन मति चौनी बुद्धी रूपी धर्ति को उठा ले गया पर ध्यान देना जब व्यक्ति शोक में होता है तब बुद्धी कहां काम करती है रामायन में आता है शोक निवारेव सबहिसन निजब विज्ञान प्रकाश ज्ञान ही तो शोक का निवारन कर सकता है जहां विवेक नहीं वहां शोक बढ़ों-बढ़ों की बुद्धी को हिला देते हैं वशीष्ट जनक जैसे महापुर्शों की बुद्धी रुपी धर्थी को शोक रुपी कनक लोचन ले गया अब कौन फिर वराह अवतार हुआ जो वराह ने पृत्वी को बचा है भरत विवेक बराह विशाला भरत विवेक बराह विशाला अनायास उधरी तेही कारा अनायास उधरी तेही कारा श्री भरत जी का विवेक ज्ञान उनका विज्ञान वराह अवतार के रूप में प्रगट होता है और शोक रुपी कनक लोचन ने बुद्धी रुपी धर्थी को चुरा ली थी सब की बुद्धी को मुक्त कराया सब को सावधान कर दिया है उस पंक्तियों का पाथ को आगे करी प्रनाम सब कह कर जोरे राम राओ गुर सादु निवोरे चामब आजू अति अरू चितन बोरा काम बदना मृतु बचान कर दोरा ही यह सुमिरी सारता सुहाई मानस ते मुक्त पंकज्रा अब सब चूप समकी मुद्धी चुरा ली गई थी बरत के विवेख के वराह उतार हुआ और बरत पर सब दाईत वाया बरत जी समको हाथ जोरकर बोले तब बरत जी ने एक मिनिट के लिए आखे बंद कर दी जब समकी मुद्धी हर ली जाए और परिवार के किसी एक सदस्ष का विवेक जागरूत होना तो बचा लेता है लेकिन वो कैसा होना चाहिए विवेकी? अंतर मुखी होना चाहिए यसु मेरी सारदा सुहाई भगवान तो अंतर यामी है भगवान ने तुरंद बरत को पकड़ा कि तुझे तो मेरा समर्ण करना चाहिए तुझे तो शारदा को बोले महराज आप कोई नहीं बोल रहे तो मुझे बोलना पड़ेगा इसलिए मैं सोचता हूँ कि मैं क्यूं बोलू वोट मेरे हिलेंगे सरस्वती बोले तो बोले सरस्वती तो कोई दूसरी बोले दूसरी तोड़ी है महराज मेरी सरस्वती को आप न चाहिएगा मेरे होट ही लेंगे निर्णई तो आपके द्वारा संचालीत सरस्वती करेगी जहां जनक आप और वशिष्ट न निर्णई करें मेरा कहना क्या वहाँ सार्थवती का अब बुलवा ही रहे है तो रियस मेरे सारदा सुहाई मानस ते मुखपंकज आई बिमान बिडेगा धरम नय सारी अभरत भारति मन्जु मराले सिमरन किया और प्रभू आखिर में तो संचालक परमात्मा हैं फिर वहाँ विवेक शब्द का उप्योग तुलसी करते हैं और फिर आगे भी विवेक शब्द का प्रयोग करते हैं निरखी बिवेक बिलो चननही सिथिलसनेह समाजु करी प्रणाम बोले भरत सुमिरी सेर दभू आखिर में सबकी बुद्धी शोक में डूब जाएं शोक बुद्धी को चुरा लें तब अपने विवेक से सब को मुक्त करें वो सन्यासी का लक्षन है कर दया है झाल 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 उसको गलत चीज पर वैराग होना स्वाभाविक हो जाएगा जानवेगा बड़े-बड़े मकानों में आप जो घर सजाते हैं लोग तो नहीं जोटे फल घर की सजावत में केला ही लगे से भी ही लगे ऐसे जोटे हमारे मौवा में बहुत मिलते हैं खिलोने की दुकाने मौवा में मौवा ना रमकड़ा बहु अखना है लकड़ी के लविंग बनाते हिलाइची बनाते भूल से कोई खाजाए दांत तूट जाए लेकिन बेल्कुल आप मौवा के देखे हिलाइची मानि कोई तरी में दे कर दे तो कोई भी भूल कर ले तो कोई पॉर्ट में वो रखा है फल तो लगेगा कि केले हैं अंगूर है मौसंबी है नारंगी है सेव है सब ऐसे लेकिन घरधनी जानता है उसको उनके प्रति कोई रुची नहीं होगा क्योंकि जानता है कि नकले लेकिन मेमान को होगा कि जानने वालों को वैराग हो जाता है नहीं जानता उनके मूह में पानी आने लगता है जो विवेक से जगत को जान लेता है उसको वैराग होना स्वाभावी के करना नहीं पड़ता तो त्याग और वैराग क्या परिभाशा मेरी व्यासपिट ने की थी फिर दो मेरी समझ में त्याग वो है जो हाथ से छुटे वैराग वो है जो हैय से छुटे दिल से छुट गया फिर हाथ से छुटे न छुटे कोई चिंता नहीं वो दो बहुत विखो की बात है न कि नदी पार करने गए एक जुवान स्त्री खड़ी थी और दोनों बड़ी सुन्दर स्त्री थी वो स्त्री ने कहा मुझे पार करो तो युवान जो सन्यासी था उसने सोचा कि मेरा करतब्य में उसको पार तो कंदे पर उस्त्री को बिठा दी और नदी पार कर दी वो बुड़ा सन्यासिता वो भी पार हो गया दोनों गुरु के आश्रम में पहुँचे पहुँचते ही बुड़े शिश्य ने गुरु से शिकायत शुरू कि कि ये जो जुवान चेला है ना परमपरा बिगाड़ दी उसके एक जुवान स्त्री खड़ी थी उसको कंदे पर उठाकर नदी को पार करवा दिया गुरु ने बुलाया तुने ऐसा किया था बुलया किया था जो दंड दो दो लेकिन एक बात मेरी भी सुनो मैं इस सन्यासि को कहना चाहता हूँ कि मैंने तो इस स्त्री को कंदे पर बिठाकर इस तट से इस तट तक ही ढोया था आप तो आश्रम तक लिया है अभी भी नहीं छोट रहे हैं उसको अब तो उठार मैंने तो कंदे से उठार दी बात खत्म लेकिन तेरे दिल से वो स्त्री जा नहीं रही हाथ से छुटे त्याग दिल से छुटे वेराग हाथ से नच और जिसको दिल से छुट गया उसको हाथ से न छुटे तो भी कोई चिंता नहीं अन्ताकर्म से छुटनी चाहिए त्याग न तके वेराग बिना हमारे गुजराती में निश्कुलानंद स्वामी का पद है ज्यागन टके वैराग बिना बादी बिरती बिनु ब्रह्म बिचार ग्यानकी होई विराग बिनु हर सुत्र देखिये मानस के तो जब विवेक होता है तब विराग निर्मान होने लगए सब बाते साब साब दिखाई देने लगए अब एक बच्चे को कोई बाप ले जाए पिक्चर देखने और बालक पिक्चर देखने में सक्षम हो गया लेकिन अभी बालक है उसको ले जाए कोई पिक्चर देखने हमर गाउं में एक मुखी थे ना उसको पिक्चर का इतना शोक था तो इतनी उम्र में पिक्चर देखने जाए चल चितर तो लोग आलोच ना करें तो वो क्या करते हैं ये पीछे पड़ा है कब से दो दिन से पीछे पड़ा दादा फिलम देखनी है अब मैं बुड़ा फिलम देखू अच्छा है चल ठीक हां चल ऐसे बच्चे के नाम पर खुद चल चितर देखू ऐसा करें सत्य नाराइन भगवान की कथा में जाए दादा और बेटा में न देखा ये सब अब परसाद तक ही बैठना फिर भजन बजन में बैठना नहीं तो नाम बच्चे का तो तो क्यों आया मैं तुम्हें कहता था कि मुझे तो भजन में बैठना है नहीं बैठने देगा ठिक चाथ परसाद लेगर बच्चे के नाम पर सब चला लेते बहुत बथ पिक्चर के बहुत मैं भी छुटा था तो मुझे कहते रहते है वो गीत गाह उसको एक गित बहुत प्री अब तो वो नहीं रहे लेकिन उसको जो प्री गित था उसके आत्मा के सद्गती के लिए मैं अब गाह अब ख़बर नहीं मुझे तो कितने कितनों के सद्गती कर लिए होगी तो सतर साल का बूटा आदा है चंजरा रात आधी आधा है चंजरा आधा है चंजरा रात आधी रहन जाए तेरी मेरी रात आधी मुला आधा है चंजरा रात आधा रहन जाए चंजरा आपने सादा, दारादा, यादी नादा, ओत पादे कीले, मैं नादे मिले, ओत पादे कीले, मैं नादे मिले, रही मन में मिलन की हो, दात रादी, दिरा कादा ये, पाहरा ये चंदा ये, रहने जाए तेरी मिले, दात रादी, मिले, दात रादी, तो वो कहा करते, चल आप दिन से पीछे लगाए फिल्म देखना, इतनी उम्र में में फिल्म देखो, चल अब कोई दादा बेटे को पिक्चर देखने, ले जाए, अब चल चित्र में फिल्म में कोई मिठाई की दुकान आए, और बच्चा कहे कि मुझे लड़ू दो, तो दादा कहेगा, बेटा ये चल चित्र है, वो लड़ू खाया नहीं जाते, तो बच्चा सोचेगा कि पैसा खरचना पड़े, इसलिए दादा नहीं दिल्वाते, लेकिन फिर कोई द्रश्या आए, पानी, नल खुला है, जल गिर रहा है, तो बच्चा कहे मुझे पानी प इसलिए चल चित्र है, कुर्शी पर बैठ कर देखते रहो, वैसे ये संसार ये चल चित्र है, शंकराचार ये जैसे कोई दादा के पांस में अपनी खुर्शी पर बैठे बैठे देखते रहो, अपनी खुर्शी मत छोड़ो, वहां से मिलने वाला नहीं लड़ू, सिनेमा क तो पानी का एक बंद मिलने वाला नहीं कोई सद्गुर्व के निकट बैठ कर उपासना का अर्थ है निकट बैठ कर उपनिशत का अर्थ है किसी पहुचे हुए महपुरुष के सन् निकट बैठना और इस संसार को गुरु जिस आंख से देखे उसी आख से देखने से वैराग का जनम था वहाँ से विठाई नहीं मिलेगी कहितात स्वई परम विरागी तुरुन समसिद्धी तिनी गुनद्यागी तो भरत में विवेक जो है सन्यासी का वो पुर्ण मात्रा में पूरे मानस में भरत यात्रा में दिखाई देगा आपको वैराग भी मैं कल भी स्पर्श कर चुका था भरत का वैराग अवध राजस राजस दस रत धन लकि धन दर जा और तुनसी कौन सब्दी उज़ करते हैं तेगी पूर्बसत भरत बिन लागा तेगी पूर्बसत भरत बिन लागा चंचनिक जिमिर्चंपक बागा जिमिर्चंपक बागा अवध राजस राजस्वाई दस रत धन लकि तेगी पूर्बसत बिन लागा तेगी पूर्बसत भरत बिन लागा तेगी पूर्बसत भरत बिन लागा बिन लागा विरागा दश्रज्जी का राज्ज देखकर देवता लोग सराहना करते दश्रज्जी का धन देखकर कुबेर लज्जीत होता था ऐसे राज्ज में वरत किस तर हरह रहे हैं बिना राग विरागी होकर दिरश्टांत दिया चंचरीक जिमी चंपक बागा जैसे चंचरीक भवरा चंपा की बाग में विरागी बना रहता है कहते हैν कि भवरा चंपा के फूल पर बैठता नहीं सुंगता नहीं, चुसता नहीं, पराद नहीं बैठता अब भवरा चंपा के बाग में विरागी रहता है क्यों? उसका सच्चा जवाब तो भवरा ही दे सकता है हम तो कल्प ना कर सकता है शिजी बात है, भवरा ही दे बाए लेकिन सब अपने अपने मानसिक्ता से बहुत जवाब खोजे गए साहित्य में भी, कि भवरा क्यों नहीं, क्योंकि आखिर में तो आदमी अपने अपने मानसिक्ता के रूप में अर्थ करता है कि भवरा चंपा में क्यों नहीं बैठता है सब अपने अपने डंग से सुबह थी और चिडिया बोल रही थी तो कोई भगत को किसी ने पूझाई चिडिया क्या बोलती है अब चिडिया क्या बोले वो भगत क्या जाने दूसरी चिडिया जाने या तो कुछ जाने हम तुड़ा जान सकते हैं लेकिन भगत को पुझा कि चिडिया क्या बोलते हैं उसने का चिडिया बोलते हैं राम लक्ष्मन दशरत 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 राम तरुदर पेल बैंठी में आगर कैने आगर्स अे अंतर状न इंटा कि रसा साइज करें इस सधी ची रिद्रे को पूजाए चे मैं में जोओ tuh सब्सक्ति दंड बेतक कस्रों , और तो थरह, खते हैं!!! सब्सक्ति निया शॉक्रों , और धिक एक उडिए हैं सब्सक्ति लोग्म के राम क्राथ, क्य जोड़े चो अविए, वझाल का जड़िय? उसे चिडिया को बोले बोले मिरच धनिया अधरक जाकी रही भावना जैसी जैसी आदमी की मान सिखता तो चंपा के फूल पर चंचरीक क्यों नहीं बैटता उसमें सबने उपाई खोजे एक कभी ने तो कहा चंपा तुझ में तीन गुन रूप रंड अरुबास लेकिन एक आउगुन ऐसो भयों की भावरन आवे पास चंपा में तीन गुन होते रूप होता, बड़ा सुन्दर होता है रंग होता है, स्वेत और गंध होती साप आकरशित होते चंपा के पुश्प के प्रती साप आकर्शित हो जाए चंपा तुझ में तीन गून रूप रंग अरुभास एक अउगुन ऐसो भयो भवरन आवे पास भवरा नहीं आता है लेकिन क्यों नहीं आता है तो एक और जवाब देता है कि चंपा कहता है कि माना मेरे पास रूप रंग और बास है लेकिन भवरा मेरे पास नहीं आता है जिसा नहीं मैं नहीं आने देता है क्यों कि कली कली महबत करे जा भवर न आवे पास हर कली पर प्रेम करने वाला तु मेरे पास मत आना चंपा मना कर देता है भवरे को कि तु दूर रहे तु तु तो हर कली पर ब क्रिश्न काला भवरा भी काला इसलिए तो भागवत में भवरगीत आया अचारी चरण भवरगीत वो जो उद्धव जी आये तब जो भवरे को देखकर जो उद्धव को उलाहना लेते हूं ये गोपियों ने जो भवरगीत का गान किया कप्टी है भवरा मधुप कितव मधुप जो शुकदेव जी का शब्द है वो क्रिश्न को इस व्याद से सुना रहे थे भवरे के निमित क्रिश्न को टाना मार रहे थे अभिप्राई ये हैं कि काले क्रिश्न भवरा भी काला लेकिन क्रिश्न ठाकूर है भवरा उनका भक्त है जिसे राम चरन प तो किसी कवी ने का चंपा वरणी राधिका भवर हरी को दास तेही कारण आवत नहीं भवरा एसा कुछ है चंपा के पास एसा कुछ है सियावर राम चंद्री की जेर चंपा वरणी राधिका भवर हरी को दास ये प्रभु का दास है चंपा वरणी राधिका है इसलिए वो उनके पास स्वाबावी के वो मरियादा बिहार से पंडिज्य है जिस देश में गंगा बैती है जादा के नहीं लालच हमको थोड़े मतुजारा होता है तोड़े चैन से बेटे हो तीनों सो तन्यवाब आप तो ऐसे ऐसे दोहे और काव्यों में भी भमर और चंपा की बाते सब बताई तेगी पूर बसे भरत बीनुरागा चंद चरीप जिविचंपा आगा तेगी पूर देगी पूर देगी बताई बस अ हरत बीनुरागा रमा भी लास sun ऑन अनुरागी ए लाम अनुरागी तजत्वमन जिमिजन बडभागी जिमिजन बडभागी तेई पूरत बसत बड़त बिलुरागा चंचरिक जिमिजन बडभागा अवद राज सुर्रा जो सिहाई वसरत बनन लखिधन बरजाई तेई पूर बसत भरत बिलुरागी तो सन्यासी के जो जो लक्षन होने चाहिए वो सन्यासी के धार्म शिरी भरजी में दृश्मान है प्रपंच मुक्त हैं भरजी परम विवेकी हैं भरजी परम वैरागी हैं शिरी भरजी सोचिय जती प्रपंच रत बिगत बिवेकी बैखानस सोई सोचे तप रुपी हाद यहावें भरजी अब वानप्रस्थी की चर्चावानप्रस्थ का धर्म बताया एक उम्र होने के बाद हमारे यहाँ आदमी वानप्रस्थी वनकी और प्रस्थान करता है अब भजन साधन करना व्यवार की बातों में ज़्यादा उलजना नहीं बस वनकी और मुख हो जाएं शायद भवन में रहे तो भी मुखमन उबन की और रहे इसी तरह हम किसी कोई नहीं किया देगे संसार छोड़ कर निकल जाओ लेकिन वृत्या भवन परक नहो वन परक हो भागवत जी में आया है लोग धर्मों से विमुख और तपस्या की और मुख इवान परस्तर बहुत मत कठीन है एक उम्र हो जाए व्यक्ति को दिरे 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 प्रत्याहार करना चाहिए संतानों को सौपते दिरे दिरे समझाते शिखाते अशिरवात देते जैसे जैसे लाइक बने माता पिता को हटना चाहिए तेरे रिवान परस्त, कब तक पकड़े, लेकिन बड़ा मुश्किया है, बाप मरने को था, तीन बेटे थे, भाभी जाने वाला ही था, आँख खोल कर पूशने लगा अपनी पत्नी को, बड़ा भाईया कहा है, बोले आपके पास खड़ा है, दाईयाद क्यों खड़ा, ठीक ह मजला कहा है अपका पैर दबारा, ठीक है, चोटा कहा है, इधर खड़ा है, और चिला है, आप तो दुकान पर कौन है, अर मरना है उसको, दुकान परम, अज सब यह मरे दुकान पर कोई नही यहाद, इवान परस्त नहीं है, मुख का रुख भवन में रहते हुए वन की और हो और वन की और होना होना मतलब तब करना वान प्रस्थी का मुख्य धर्म को स्वामी जी बता है दिखा रहे हैं तब तब करना मानी कोई तब करने का मितलब उपवास करना यह सब जरूर है जो कर सके करे मेरा प्रस्थी को मुख्य जाना भूखे रहना अपने शरीर पर कोड़े मारना असुई धामे जीना ऐसा नहीं लेकिन जो स्थिती आए उसी स्थिती को मुश्कुराते हुए सह लेना तब ह सब्सक्षार करें करें को अपमान करें मान दे तब कोई पूरस्कार देए को दिर्सकार करें शान कर गबको सहले ना वीवेक से उननी का नाम तब है सरल व्यक्या के लिए लाकि तब की बड़ी मही तब बैखानस अब बूड़े आजमी जब बानप्रस्ती व्यक्ति हो जाए ना तब आजमी को कभी कि आप मैंने तो देहा तो में देखा है कि जैसे उम्र होती उसको समय पर यदी भोजन न मिला तो चिड़ चिड़ हो जाते किया कर रहे हो तुम लो मुरत्यू के पहले मुझे मार दोगे तुम मेरी एक थाली ठीक से नहीं परुस रहे हो करते क्या हो तुम कहा कहे है साथ हो कहां और बच्चे तो जवान उनके सामने तो बहुत बोलनी पहा है तो सब कुरोज आता है पत्नी पर तू ही सब को चड़ाती हो तूने ही सब को मुग लगाया है थोड़ी देर हो जाए और सहनशिल्ता गवादे ववानपरस्त धर्म का अपमा तब सहो सहो जान बुझकर अकारण तब कि मैं सब कुछ है फिर भी भुखार हूँ ऐसी बात नहीं है ठाकुर को भोग लगा कर प्रहम से खालो अच्छे कपड़ा पहन लो तुलसी ने सब छूट दी है तुम ही निवेदीत भोजन करेगी प्रभुप्रसाद पटभूशन दरी सब छूट है लेकिन कभी न मिले तो मन को समझाना प्रसनता से क्या लोग तानन बसरी भरत भवन बस तप तानन कसरी भरत पवन बस तप तानन कसरी दो दी सिख समुजी कहत सब लोगु कहत सब अभी दिभरत सराहन जोगु लखान राम सिय आना मसरी घरात भावन मस्तप घरां के संभी दिभरत सराहन जोगु सब अभी दिभरत सराहन जोगु सो बैखान सोई सोचे जोगु तप भिहाई जेही भावई भोगु तप का त्याग करें और जो भोग जिसको प्री हैं। वानप्रस्थी अपसोस भरजी वानप्रस्थी है क्योंकि तब कर रहें और भोग से रमा विलासराम अनुरागी समस्त भोगों से उरुची बिलक कर चुके हैं वन में नहीं गए भवन में रहकर वानप्रस्थ हो गए तो ब्रमचारी, गुरुहस्थ, सन्यासी और बानप्रस्थ इन चारों का धर्म श्री भरतलाल जी ने चरितार शायद इसलिए गोश्वामी जी कहते हैं सकल धर्म धूर धर्णी धरत को आप नहोते हैं तो समस्त धर्मों को दुरा को इस जगत में कौन धर्ण करता है ऐसे भरत जी का दर्शन हम इस कथा में परदान रूप में कर रहे हैं और दर्शन कुछ कल करेंगे आज यहां से जाएं इससे पहले जो समय बचाएं उसमें थुड़ा कथा का करम ले दूए कल राम जन्म महोत्सव मनाया गया बहुत उत्साह के साथ ने ने आप हसते क्यों है और मेरा कोई मेला इरादा नहीं है में कोई ऐसे कोई लेकिन बहुत उत्साह के साथ उत्साह का अर्थ ही है उसमें आनंद के अतीरेक में क्या पता लगए हैं तो कल तो भाव में यह नी उत्साह में सब्सक्राइए राम जन्म महोत्सव अयुद्या में हो रहा हैं दो मिनिट उनके सन्मान में संकिर्तन करें हुर्ण में सिक्राँ हुर्ण में एगड़े हैं हुर्ण भ्रवेश करें आर रामा राम सीता राम राम रामराम ।राहँ रामराम रामराम HRomasitara हरुआ रामराम सिता राम, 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 सिता राम, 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 सिता राम, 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 सिता राम, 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 सिता राम, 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 राम, आरे रामा रामा रामसीता राम राम प्राम माज ALEX dalam ॉpar आरे रामा राम aplic वा देशन कीर blunt अरे रमारा मारा सुथारा बखो नहां अ मत रे रामारा मारा सुथारा, से भाल रे रामारा सुथारा के दोंगो यहां। अरे राम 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 सुथा राम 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 सीता राम राम सीता राम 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 सीता राम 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 रा रादे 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 पुष्री नाथ भजो नाजे गुविंदा पुरी जगन नाथ भजो रादे गोविन्दा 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 जगन नाथ भजन नाथ भजन नाथ भजन्दा जगन रादे गोविन्दा जगन नाथ भजन्दा आधिशिव ओमका अजन हरत पाप भार निरंजन निराकार इश्वर नमामी ए दायक दवनी धिदार ओपर मैमाय पार सरजन जन्चार चार सल्कर स्वामी गहरी चिर्वहत गांग पाप हरत जलतरंग उभ्यायर धंग या के पहारी है सुंदर मुर्ती समाज हर दम जुग जोड़ी हात भजभू मन भीमनात शंकरवारी भजभू मन भीमनात शंकरवारी आ भलकत है चंद्र भाल जलकत है नेन जवाल धलकत मिशाल आल मुंडन की माला है धर्म भक्त प्रणत पाल राम रटत सो निहाल फाटत है पंदपात दीन दयाला आ शोभे योगी साउप बकत हकासित भूप जुर्चित अनूप लेप भश्म धारी अ सुंदर मुर्ती समाज हर्तम दुग जोडी हात बजभू मन भीमनात शंकरवारी बजभू मन भीमनात शंकरवारी कि अनुएं समय था था शंकरवारी भूमद संती गुमांद भूमद अनके जुंद गुंद भूमद जाजत प्रमांद नाचत भेरूं आकर धरत्री शुनतमंद राक्षस दन देन दंद खेलत चंभू अखंद डहकत डेरूं देवन के प्रभू देव प्रगण सत्य अप्रमेव चतुवानन करत सेव नंदि सवावीं सुंबर दूती समात भज्टम दुग जोड़ि हात बद हूमन भेमनात शंकर भारी सुंखत चैलास वात दिपत खुण पास दात रंभा निच करत रास उत्सम राके नेत्रत्यत होचनात पुरतुमिकत कानत्रात धोवे मन कुझुणात भ्रमना भाजे चर्चत नर्चरी छंद पिंगल सबकू प्रसंद प्रंदन आनंद होत वारं आरी सुंदर मुर्ती समाज हर कम जुग जोड़ी हात बज़ुमन भीमनात शंकर भाजे बज़ुमन भीमनात शंकर भाजे धलकत भे चंद्रवान जलकत नैमक्वाल जलकत है जलगिशाल धुंदन माल बन धर्म भद्ध प्रनत पाद नाम वक्वत सोलवा खाचत है फंद तखल इन दयारा अनैशोवे योगी प्रणुग सहत ब्रखा सीत भूँद जुर्धत लपुमन भाजे पन भाजे असुंदर मुर्ती समाज हर्दम जुग जोडि हात भजुमन भीमनात शंकर भाई असेल स्रिंग समविशाल जटा जूट चंदर भाई गंग कीत रंग बाल विमल जाल राचे लोचन त्रै लाल लाल जंदन की खोरी भार कुम कुम सिंदुर गुरार भगुटी युगल साजे रूंडन की कंठ माल विक्सत लरुके प्रशाल फटिक जा रुद्रमार नर कपाल साजे भंभंभंभं डमरुबाज नागवेद सर्वताज शंकर माराज याज जान्द वनाजे बोले माराज याज जान्द वनाजे समरत जेहिजेशा इपत सुरेशा उत्र गणेशा निद प्यादा ब्रमान प्रवेशा प्रतिभु परेशा अजरों इमेशा उत्धारा वेहज नर्वेशा कृत शिर्केशा तलत अशेशा अघरेशा जर्द वस्तिधेशा धरन कलेशा बगन हमेगा मारेशा जिल बगन हमेशा परसा धर्यमार सर्यमुकर कार कर्वर घर मेल कडे हर्यार सुर्या वार्य चर्यति भर्वर मन हर्वर्वार अरग्वरे निर्खत नार प्डरवार प्रवर जन नीरद लिकूत मुकूत सिर्सवर्ण में खनरावपट भरार घरर अरग्वर घरर सुन्दर शाम्रमे जीवुरंग भर सुन्दर शाओ अशाद पुषारं मदुर्बलारं बलिर वहारं सर्धारं तादूरिदकारं मर्शंकारं अलिकातारं विष्टारं मालगे संधारं चास्यकारं और कुमादं विष्टारी यसे के उतित कारी कि लगारी विष्टारी विष्टार विष्टारं ग्रशंकार खदर यमार चर यनु कर कर रवर घर मेल कर यएर चुर्य वर्याचर यत्मन हर भर भार युर्य तियर आखप निर्खात्नार प्रवर परवार कर निर्जर्नी कुट्मु कुट्सीर सवर्नमे घणरो पट भरार घरर बड़ गूंगर रंग बर सुंदर शामर में जीव रंग बर सुंदर जीव रंग बर सुंदर जीव रंग बर सुंदर जीव रंग बर सुंदर जीव बर सुंदर जीव रंग बर सुंदर वा गुर, वा गुर, वा गुर कर्का एकक implyнего गुरु आय गुरू जुर कोरते हमें में भूँआ पर आछुआ गुरुवाई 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 कर दो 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 हरेija कर दो कर दो हरे ले हरे लोगे रादा आरे लाट इना जो से थासट प्रिश्णित्तार आरे हली दाम ON के आरे पहल sólo साधता हम लाटे का जा। पिष्मा पिष्णा अरेवे राँ अरेवे राँ आरेवे। पवंतने संकत्र हालन मंगल मूनतिय। कर दो, कर दो, कत्ना ड।